दोस्तों 2020 का ये पिछले साल का हमारे पास पेपर है और ये आपको पूरा वीडियो देखना है जिससे आपको समझ में आ जाए कि पिछले साल किस तरह से पेपर आएगा और इस बार आपको पेपर कैसा मिलेगा। तो वीडियो को एंड तक देखना, आपकी समझ में आ जाएगा। बहुत ही काम काम के वीडियो होने वाला है ये। तो सबसे पहले आपको एग्जाम में लिखना है कॉपी का, ये जो आपका कॉपी में आंसर शीट आएगी उसमें आपको पेपर का कोड लिख देना है, वहां पर आपका ऑप्शन आएगा तो आपको लिख देना है। अब सामाजिक विज्ञान का मेरे पास ये पेपर है, नोट कुछ इस तरीके से आपका पहला जो पेपर होगा इसमें प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट होंगे आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए हैं और इसमें खंड का और खा होंगे, आपको सभी प्रश्न कर लेने हैं। तो खंड का में क्या आएगा, खंड खा में क्या आएगा, अभी आपको मैं बताता हूँ। तो चार प्रकार के प्रश्न है, बहुविकल्पीय, अति लघु, लघु और दीर्घ, जिनके संबंध में निर्देश उनके आरंभ में दिए हुए हैं। और सभी क्वेश्चन के जो मार्क्स हैं, कितने नंबर है, कौन सा क्वेश्चन उसके सामने लिखा हुआ है। जैसे यह पहला क्वेश्चन एक नंबर का लिखा हुआ है तो एक नंबर का है। तो खंड का में आपके पास आने वाला है इतिहास और राजनीति विज्ञान, और खंड खा में आएगा आपका भूगोल और अर्थशास्त्र। तो खंड का में पहले चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन आएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छह क्वेश्चन आएंगे। तो आपको इसमें से जो पहला क्वेश्चन सही क्वेश्चन होगा आपको टिक करके लिख देना है। जैसे पहला क्वेश्चन है, यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था? तो यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था, जो भी होगा उत्तर आपको ऐसे लिखना है, उत्तर नंबर एक। अगर आपको लगता है खंड घा सही है तो घ मेजिनी आपको ये लिख देना है। आपको छह नंबर पूरे मिलेंगे अगर आप छह के छह बिल्कुल सही करते हो तो। इसके बाद आपका प्रश्न नंबर जो होगा सात, यह आएगा आपका अति लघु, ये आपके दो दो नंबर के होंगे, दो दो नंबर के आपके तीन क्वेश्चन होंगे, एक दो तीन, तो ये आपको कर देने हैं। फिर आएगा लघु, लघु आपका होंगे दो क्वेश्चन। तो पहले दसवां क्वेश्चन जो होगा आपका लघु होगा, ये तीन नंबर का होगा, अथवा में दो करने, दोनों में से एक करना होता है। फिर ग्यारहवां क्वेश्चन में आपको यही होगा लघु का, दो में से एक करना होता है, ये या ये, अथवा का मतलब इनमें से एक करना है, तीन नंबर का आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा। फिर आपका आएगा दीर्घ उत्तरीय। दीर्घ उत्तरीय मतलब आपको विस्तृत जिसे आप बोलते हो, तो आपको बहुत ही बड़ा करके लिखना है और साफ साफ हैंड राइटिंग में। तो आपका ये छह नंबर का आएगा, या तो ये करो या ये करो। इसी तरीके तेरहवां क्वेश्चन में ये आएगा छह नंबर का, या तो ये करो या ये करो अथवा में। फिर मानचित्र आपका छह नंबर का आएगा, आपको मानचित्र भर देना है। जैसे ये है वह स्थान जहां दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। अब आपको ये पता करना है 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था। उत्तर लिख के आपको मानचित्र में दर्शा देना है और आपको ये निशान लगा देना है वहां पे। फिर आपका ये सब क्वेश्चन है, ये आपको मानचित्र में दर्शाना है। फिर आपका ये तो आपके लिए नहीं है।
फिर आएगा आपका खंड खा। खंड खा में आपका भूगोल और अर्थशास्त्र, तो इसमें भी आपके इसी टाइप से होंगे, छह क्वेश्चन होंगे, छह में से आपको सब करने हैं और टिक मार्क वाले हैं। पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन है, आपको जो सा लगता है आपको लिखना उत्तर नंबर पंद्रह और खंड घा है तो पशुचारण लिख के सही लगा देना, जो भी सही होगा वो आप लिख दोगे। तो छह आएंगे, पंद्रह से लेकर बीस तक के छह क्वेश्चन है। फिर आएगा आपका प्रश्न नंबर इक्कीस, इसमें आपके जो तीन क्वेश्चन होंगे अति लघु के, इक्कीस बाईस तेईस, ये दो दो नंबर के आपके अति लघु होंगे, बहुत ही कम शब्दों में आपको इसका आंसर दे देना है। फिर जो आएगा आपका प्रश्न नंबर चौबीस और पच्चीस, ये आपके होंगे लघु, लघु मतलब अति लघु से थोड़े से बड़े। तो जैव विविधता क्या है, इन दोनों में से एक क्वेश्चन, या तो ये वाला करो या ये वाला करो, क्योंकि अथवा लिखा हुआ एक करना है। फिर प्रश्न नंबर पच्चीस में भी यही है, अथवा है, दोनों में से एक करना है। फिर प्रश्न नंबर छब्बीस, ये हमारा दीर्घ प्रश्न, तो दीर्घ प्रश्न जो है वो हमारा छह नंबर का आता है, लॉन्ग क्वेश्चन विस्तृत जिसे आप बोलते हो दीर्घ, तो काफी बड़ा करके लिखना है। तो छह नंबर का ये, इन दोनों में से आपको एक करना है। सत्ताईस भी यही है, इनमें से आपको एक करना है छह नंबर का। फिर अट्ठाईसवां क्वेश्चन जो है, जैसे पीछे था अभी, ये भी मानचित्र है, टिहरी बांध चिन्ह द्वारा नाम सहित, तो टिहरी बांध कहाँ पे है, आपको निशान लगाना है और नाम लिख देना है, ठीक है। इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन नंबर पूरा हो जाएगा। तो आपको इस तरीके कितने क्वेश्चन है, हम्म, आपका अट्ठाईस क्वेश्चन है। अट्ठाईस क्वेश्चन बहुत ही सिंपल से आएंगे, जितना भारी पेपर नहीं आएगा। तो और सिलेबस भी आपका कम हो चुका है, तीस परसेंट कम हुआ है, तो आपको ये कर लेना है। और हाई स्कूल और इंटर की बहुत सारी हमारे पास वीडियोस पड़ी हुई हैं, मतलब अवेलेबल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो लेटेस्ट वीडियोस पाने के लिए। Thank you.